हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Infinix zero thirty Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के storage को आप कैसे बढ़ा सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप अपने मोबाइल फ़ोन के storage को आप तीन तरीकों से बढ़ा सकते हैं। पहला तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी मेमोरी कार्ड का यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपके फ़ोन का storage बढ़ जाएगा। और दूसरा तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि प्ले स्टोर में काफ़ी सारे clouds app, storage app available होते हैं, ठीक है। और तीसरा तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फोन से अगर फालतू का डेटा अगर डिलीट कर देंगे ना, तो इससे आपके फ़ोन का storage बढ़ जाएगा। तो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप जो है तीसरे तरीके के जरिए, यानी कि आप अपना फ़ोन से फालतू का डेटा हटा के आप अपने फ़ोन के storage को कैसे बढ़ा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम आगे बढ़ाते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं, इन सभी ऐप्स को रीसेट करना है, यानी कि इन सभी ऐप्स का डेटा क्लियर करना है। कैसे? आप अपने मोबाइल फ़ोन के किसी भी ऐप को अगर उंगली से आप दबा के रखेंगे तो आपका एक छोटा सा पेज ओपन होगा इस तरीके का। इसमें आपको ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलेगा या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे आपको टैप करना है। आपका ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। इसमें आपको नीचे storage एंड कैच पे आपको टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक तो क्लियर storage का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको इसे पहले क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद आपको इसे क्लियर storage पे टैप करना है। आपका एक छोटा सा पेज ओपन होगा डिलीट ऐप डेटा का, इसमें ओके कर देना है। तो आपका ये डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा ये आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फोन के सभी ऐप्स को रीसेट कर देना है, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फ़ोन में देखिए काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स होंगे जिनके अंदर आपको बैकअप की सेटिंग मिलेगी, ठीक है। तो जिस जिस ऐप के अंदर आपको बैकअप की सेटिंग मिल जाती है उन सभी ऐप्स में से आपको बैकअप सेटिंग को बंद करना है, ठीक है। मैं आपको समझाने के लिए एग्जाम्पल के लिए अपने फ़ोन की गैलरी को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हैं सबसे ऊपर ये राइट साइड के टॉप पर ये प्रोफाइल पिक्चर होती है, इसे टैप करना है। अभी वाला पेज ओपन होगा, इसमें देखिए बैकअप की सेटिंग है, ठीक है। तो यहाँ पर ये बैकअप इज ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस ऐप की बैकअप सेटिंग को पहले से बंद कर रखा है। तो अगर आपकी ये बैकअप सेटिंग चालू रहती है ना, तो आपको नीचे की साइड यहाँ पे ना ऑफ का बटन लिखा होगा, ऑफ पे टैप करके इस बैकअप सेटिंग को इस तरीके से ही आपको बंद कर देना है, ठीक है। इसी तरीके से आपको जो है अपने मोबाइल फोन के और भी जिस जिस ऐप के अंदर बैकअप सेटिंग मिलती है उन सभी में से भी आपको बैकअप सेटिंग को इसी तरीके से बंद कर देना है, ठीक है। अब देखिए ये तो हो गया आपके ऐप्स की बैकअप सेटिंग के बाद। अब आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन की बैकअप सेटिंग को बंद करना है, ठीक है। इसके लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये बैकअप सेटिंग टैप करनी है। अब यहाँ पर आपको अगले पेज में नीचे की साइड यहाँ पे ना ऑफ का बटन अगर लिखा हुआ दिखाई देता है, ऑफ लिखा हुआ दिखाई देता है, तो इसे आपको ऑफ पे टैप कर देना है, ठीक है। इससे आपके फ़ोन की बैकअप सेटिंग भी बंद हो जाएगी। देखिए दोस्तों, मैं ऐप्स की और मोबाइल फ़ोन की बैकअप सेटिंग को इसलिए बंद करवा रहा हूँ क्योंकि अगर ये सेटिंग चालू रहेगी ना बैकअप की, तो इससे आपके फ़ोन का storage बार बार फुल हो जाएगा। तो इसलिए आपको ये बैकअप सेटिंग को बंद रखना है, ठीक है ना। इससे आपके फोन का storage बढ़ जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फोन में ना काफ़ी सा, काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स होंगे जो कि फालतू के होंगे, यानी कि जिन ऐप्स को आप अपने फ़ोन में इस्तेमाल नहीं करते उन सभी फालतू के ऐप्स को अपने फ़ोन से अनइंस्टॉल कर देना, इससे आपके फ़ोन का storage बढ़ जाएगा, ठीक है।
अब दोस्तों अगला काम ये करना है, आपको अपने फ़ोन की गैलरी को ओपन करना है। फ़ोन की गैलरी के अंदर आपकी जितनी भी फालतू की फोटो वीडियो आपने रख रखी है ना, सारी की सारी फालतू की फोटो वीडियो जो है आपको परमानेंट डिलीट कर देनी है, ठीक है ना। इससे आपके फ़ोन का storage बढ़ जाएगा। अब दोस्तों सबसे आखिरी प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं कोई भी, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है, इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है, इसके अंदर सबसे नीचे erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन का storage बढ़ जाएगा। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन में जितना भी काम का डेटा है, ठीक है, वो सारा का सारा किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर करना है या उसका बैकअप लेना है। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके फ़ोन का storage बढ़ जाएगा, ठीक है।